मध्य प्रदेश में बहुत जल्द बारिश के साथ ओले गिरेंगे। किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों 24, 25 और 26 जनवरी के दौरान मध्य प्रदेश के कुछ जिलों में कई स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा दर्ज की गई, लेकिन 27 जनवरी के दौरान मध्य प्रदेश के लगभग सभी क्षेत्रों में मौसम पूर्ण रूप से शुष्क देखने को मिला। लेकिन अब बहुत जल्द मध्य प्रदेश का मौसम बदलने वाला है, क्योंकि मौसम विभाग के अनुसार 29, 30 और 31 जनवरी के दौरान मध्य प्रदेश के ज़्यादातर जिलों में बारिश होने की संभावना बन रही है, तो कुछ जिलों में बारिश के साथ साथ ओले भी गिर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आगे विस्तार से मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। हम एक एक जिलों के अनुसार मौसम की स्पेशल बात करेंगे, मतलब कि प्रदेश के कौन से ज़िले में किस प्रकार का मौसम रहेगा। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आए हैं उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नए वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर मध्य प्रदेश के मौसम के आगे के अपडेट के बारे में बात करें तो मौसम विभाग के अनुसार 28 जनवरी के दौरान मध्य प्रदेश के अधिकतर क्षेत्रों में मौसम शुष्क बना रहेगा। लेकिन 28 जनवरी की रात से मध्य प्रदेश के पश्चिमी जिलों नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन तथा उत्तरी जिलों भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर इन जिलों में बादल आने लग जाएंगे और उनतीस जनवरी को इन जिलों के कुछ स्थानों में बारिश होने की संभावनाएं बन रही हैं। इसके बाद 30 जनवरी के दौरान मध्य प्रदेश के अधिकतर क्षेत्रों में बारिश की गतिविधियां शुरू हो जाएगी। अगर जिलों के अनुसार स्पेशल बात करें तो मुख्य रूप से नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, धार, झाबुआ, अलीराजपुर, उज्जैन, आगरमालवा, शाजापुर, भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, सागर, दमोह, पन्ना, भोपाल, रायसेन, राजगढ़, सीहोर, विदिशा, हरदा, नर्मदापुरम और बैतूल इन जिलों में 30 जनवरी के दौरान कई स्थानों पर बारिश होने की संभावना है। किसान भाइयों, इन जिलों में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होगी तो कुछ स्थानों पर तेज बारिश हो सकती है। इसके अलावा इकतीस जनवरी से मध्य प्रदेश के पश्चिमी हिस्सों में मौसम पूर्ण रूप से शुष्क हो जाएगा, लेकिन इकतीस जनवरी के दौरान भी प्रदेश के पूर्वी हिस्सों पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, जबलपुर, सागर, दमोह, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर इन जिलों में बारिश का असर देखने को मिल सकता है। इन जिलों के कुछ स्थानों में बारिश हो सकती है, जबकि इन जिलों के अधिकतर क्षेत्रों में बादल छाए रहेंगे।
तो किसान भाइयों, अगर ओवरऑल मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करें तो उनतीस, तीस और इकतीस जनवरी के दौरान मध्य प्रदेश के कई जिलों में बारिश हो सकती है, जबकि एक फरवरी से पूरे मध्यप्रदेश का मौसम शुष्क हो जाएगा। तो यह थी मध्यप्रदेश के मौसम की जानकारी। आप प्रदेश के कौन से ज़िले से बिलोंग करते हैं और अभी आपके ज़िले में मौसम की क्या स्थिति है, कमेंट करके अवश्य बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान, जय किसान।